मैं हिंदू हूँ पर मैं मुस्लिम बनना चाहती हूँ, तो क्या कल ही से मैं अपने आप को मुस्लिम डिक्लेयर कर सकती हूँ? क्या कल से ही मुझे मुस्लिम माना जाएगा? या कोई हिंदू या अन्य धर्म का व्यक्ति सिर्फ एक से ज्यादा शादियां करने के लिए अपने आप को मुस्लिम धर्म में परिवर्तित कर सकता है? आइए जानते हैं इन सब के बारे में। Hey everybody, I am Parushi Sharma. Currently I am working as an intern with Lexis and Company and today I will talk on the topic anti-conversion law. So conversion का मतलब यहाँ है अपने धर्म का परिवर्तन। सो ANTI CONVERSION LAW का मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि हम अपना धर्म परिवर्तन नहीं कर सकते हैं। हम अपना धर्म चेंज कर सकते हैं क्योंकि ये हमारा ह्यूमन राइट है। पर इस ANTI CONVERSION LAW का मतलब है forcefully preventing a forceful conversion. मतलब कुछ लोग अपने धर्म को बढ़ावा देने के लिए दूसरे धर्म को लोगों को अपने धर्म में परिवर्तित कराते हैं, या अगर कोई दूसरे धर्म में परिवर्तित होना चाहता है तो उसे रोकते हैं। इस सब को प्रिवेंट करने के लिए ये ANTI CONVERSION LAW लाया गया। पर सेंट्रल लेवल पर ऐसा कोई भी ANTI CONVERSION LAW नहीं है, क्योंकि अगर सेंट्रल लेवल पर ऐसा कन्वर्जन लॉ लाया जाएगा तो ये हमारे सेकुलरिज्म के प्रिंसिपल का वायलेशन माना जाएगा। इसीलिए ये पूरी अथॉरिटी स्टेट गवर्नमेंट्स के पास है कि वो अपने स्टेट में कोई ANTI CONVERSION LAW लाएं या नहीं। सो इसको ध्यान में रखते हुए उड़ीसा ऐसी पहली स्टेट बनी जिसने अपना ANTI CONVERSION LAW introduce किया, जो कि 1967 में। इसके अलावा भी 8 ऐसी स्टेट्स हैं जिनके पास अपना ANTI CONVERSION LAW है, जो है अरुणाचल प्रदेश, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, गुजरात, हिमाचल प्रदेश, झारखंड और उत्तराखंड। और आजकल उत्तर प्रदेश को भी अपना ANTI CONVERSION LAW मिलने की बात चल रही है। तो हालांकि इन सारे ही स्टेट के ANTI CONVERSION LAW में स्लाइट चेंजेस हैं, बट सबका कोर कॉन्सेप्ट सेम ही है। तो आइए पहले इसके बैकग्राउंड के बारे में जानते हैं। तो ये लॉ जो है वो 1930 से 1940s के टाइम में ही सबसे पहले इंट्रोड्यूस किया गया था। क्यों? क्योंकि उस टाइम ब्रिटिश इन्फ्लुएंस के कारण हिंदूज अपना धर्म चेंज कर रहे थे, क्योंकि क्रिश्चियनिटी को ज्यादा सुपीरियर रेस माना गया था। इसीलिए हिंदूज को अपना धर्म परिवर्तन करने से रोकने के लिए इस ANTI CONVERSION LAW को लाया गया था। पर इंडिपेंडेंट इंडिया में भी के बाद भी सेंट्रल लेवल पर ऐसे ANTI CONVERSION LAW लाने की कई बार बात हुई, पर कोई भी सक्सेसफुल नहीं हुआ। इसीलिए और 1980s में इस लॉ को मुस्लिम विरोधी माना गया। क्यों? क्योंकि इस लॉ को माना गया कि मुस्लिम धर्म में कोई अपना परिवर्तन ना कर सके, इसलिए ये लॉ लाया गया। पर इसका मतलब बिल्कुल ऐसा नहीं है। पहले वीडियो के शुरुआत में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा कि क्या मैं कल से ही अपने आप को मुस्लिम बना सकती हूँ? ऐसा नहीं है। इसके लिए हमें एक प्रॉपर प्रोसीजर को फॉलो करना चाहिए।
करना पड़ता है। पर ये प्रोसीजर सिर्फ उन्हीं 8 स्टेट में ही लागू होता है जहां पर ANTI CONVERSION LAW है। उन 8 स्टेट में हमें अपना रिलीजन कन्वर्ट करने के लिए इन स्टेप से गुजरना पड़ता है। सबसे पहले हमें प्रायर 30 डेज का नोटिस डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के या कोर्ट के पास सेंड करना होता है, जिस पर वो कीनली ऑब्जर्वेशन करते हैं, हमारे कन्वर्जन का रीजन जानते हैं। उसके बाद या तो वो हमें परमिशन ग्रांट करते हैं या रिजेक्ट करते हैं। अगर कोई ये तो प्रोसीजर था अपना धर्म परिवर्तन करने के लिए, पर अगर कोई किसी को फोर्सफुली उसका धर्म परिवर्तन करे या फिर उसे धर्म परिवर्तन करने से रोके तो उसके लिए कौन कौन सी पनिशमेंट है, आइए इसके बारे में जानते हैं। ANTI CONVERSION LAW को वायलेट करने पे हमें 1 से 3 साल की पनिशमेंट और 5,000 से लेके 50,000 तक का इंडियन रुपीस तक का पनिशमेंट हो सकती है। हमने इस क्वेश्चन का आंसर तो मिल गया कि हम एकदम अपने आप को किसी भी धर्म का डिक्लेयर नहीं कर सकते। तो मेरा दूसरा क्वेश्चन ये था कि क्या कोई भी हिंदू या कोई भी मुस्लिम, कोई भी अन्य धर्म का व्यक्ति अपने आप को मुस्लिम बना सकता है सिर्फ और सिर्फ शादी करने के लिए? तो ऐसा नहीं है। हमें शादी करने के लिए मुस्लिम धर्म में परिवर्तन होने के लिए कोई आजादी नहीं है इस ANTI CONVERSION LAW के अकॉर्डिंग। इन 8 स्टेट में अगर हमें अपना धर्म मुस्लिम परिवर्तित करना है तो हमें मुस्लिम धर्म के लिए फेथ होना जरूरी है, यानी सिर्फ हमें शादी करने के लिए ही मुस्लिम धर्म में परिवर्तन नहीं करना चाहिए और ऐसा नहीं हो सकता है इन 8 स्टेट्स में ही। अगर हम इंटरेस्टेड हैं उस रिलीजन में तभी हम खुद चाहते हैं, हमारे ऊपर कोई फोर्स नहीं है, हम तभी उस रिलीजन में कन्वर्ट हो सकते हैं। आइए अब डिस्कस करते हैं इस ANTI CONVERSION LAW से रिलेटेड कुछ केस लॉज के बारे में। तो सबसे फेमस केस लॉ है रेविस्टेलियस वर्सेस मध्य प्रदेश का। तो इस केस में सुप्रीम कोर्ट की बेंच ने कहा था कि फंडामेंटल राइट 25 का आर्टिकल 25 कहता है कि हमें फ्रीडम ऑफ रिलीजन है पर और कोई भी किसी भी धर्म को प्रोपोगेट कर सकता है, पर इसका मतलब यही नहीं है कि कोई भी कभी भी कोई भी रिलीजन में कन्वर्जन कर सकता है। इसका मतलब क्या है कि कोई भी किसी को फोर्सफुली या फोर्स नहीं कर सकता या इंड्यूस नहीं कर सकता कन्वर्ट करने के लिए उसका रिलीजन। इसके लिए प्रॉपर रीजन होना जरूरी है। दूसरा केस लॉ है Sarla Mudgal versus Union of India का। इस केस में ये कहा गया कि कुछ लोग सिर्फ शादी करने के लिए इस्लाम धर्म को स्वीकार करते हैं, जैसे कि पॉपुलर बॉलीवुड एक्टर धर्मेंद्र ने किया था। पर सिर्फ पॉलीगैमी प्रैक्टिस करने के लिए अपना रिलीजन कन्वर्ट करना इलीगल और इनवैलिड माना गया है। हमारे मन में उस रिलीजन के लिए फेथ होना जरूरी है, ऐसा इस Sarla Mudgal versus Union of India के केस में डिक्लेयर किया गया। सो हमने ब्रीफ में जाना कि क्या है ANTI CONVERSION LAW, क्या है उसको कन्वर्ट करने का प्रोसीजर, क्या हम नहीं कर सकते हैं और क्या हमें स्टेप्स फॉलो करने हैं अपने आप को कन्वर्ट कराने के लिए। Thank you.